दोस्तों यहाँ पर टेक्नीशियन की रिक्रूटमेंट निकल के आ रहा है। ये जो भर्ती आ रहा है CSIR के अंडर नेशनल फिजिकल लेबोरेटरी के तरफ से ये रिक्रूटमेंट निकल के आ रहा है। ये परमानेंट जॉब होने वाला है। अगर आप एलिजिबल हो तो इसको जरूर अप्लाई करना। चलिए मैं डिटेल में आपको समझाने वाला हूं कौन-कौन इसको अप्लाई कर सकते हैं और क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है। वीडियो को बस एंड तक देखना होगा। अच्छा लगेगा लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना अब भी कभी सब्सक्राइब कर लेना। चलिए स्क्रीन पे चलते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो CSIR National Physical Research Laboratory, Council of Scientific and Industrial Research CSIR के अंडर ये रिक्रूटमेंट है। एडवर्टाइजमेंट नंबर देख सकते हो तीन बटा ट्वेंटी ट्वेंटी टू और last date of receipt application form ये 3 जुलाई तक आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हो। 3 जुलाई से पहले इसको अप्लाई कर लेना। हो सकता है ये ऑफलाइन फॉर्म जो आगे डिटेल में बताने वाला हूं। चलिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये जो रिक्रूटमेंट निकल के आ रहा है टेक्नीशियन पोस्ट के लिए। यहाँ पे भी आप लोग देख सकते हो टेक्नीशियन, आ, पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट आ रहा है। टोटल जो पोस्ट है वो 79 पोस्ट रखा गया है और ये जो ज्वाइनिंग होने वाला है लेवल 2 में आपकी ज्वाइनिंग दिला जाएगा। 7 पे मैट्रिक्स वाइज, 7 सीपीसी वाइज आपको लेवल 2 में ज्वाइनिंग होगा। बेसिक पे 19,900 रहने वाला है। अप्रोक्सीमेटली यहाँ पे 33,000 आपकी ग्रोथ सैलरी बन सकता है अगर आप एलिजिबल हो तो। मैक्सिमम एज लिमिट 28 ईयर। चलिए टोटल पोस्ट जो है 79, इससे कैटेगरी वाइज भी पोस्ट डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है, बट इसके लिए क्या क्वालिफिकेशन क्या चाहिए वो भी मैं आप लोग को बताने वाला हूं। परमानेंट जॉब है गाइज, मिस मत करना। चलिए यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए पहले रिक्रूटमेंट है। टोटल 17 नंबर ऑफ पोस्ट रखा गया है और इसके लिए जो क्वालिफिकेशन चाहिए टेंथ के बाद अगर आपके पास आईटीआई सर्टिफिकेट और मिनिमम 55% एग्रीगेट है तो ही आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हो गाइज। यहाँ पे कौन-कौन ब्रांच अप्लाई कर सकते हैं? इलेक्ट्रॉनिक्स मशीन या इलेक्ट्रॉनिक्स ट्रेड ही इसको अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास आईटीआई भी नहीं है बट 3 ईयर एक्सपीरियंस है इलेक्ट्रॉनिक्स मशीन के अंदर तो भी आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हो। बट कहाँ पे होना चाहिए, जैसे कि, आ, कोई मिनिस्ट्री या डिपार्टमेंट, बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशन में होना चाहिए आपकी एक्सपीरियंस। नेक्स्ट जो पोस्ट है इलेक्ट्रिकल के लिए, इलेक्ट्रिकल के लिए 17 पोस्ट रखा गया है और यहाँ पे 10वीं के बाद आईटीआई कर रखे हो और मिनिमम 55% एग्रीगेट है तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हो। और जो ट्रेड है वो इलेक्ट्रीशियन होना चाहिए। आपके पास अगर इलेक्ट्रीशियन में आईटीआई है तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हो गाइज। इसी तरह यहाँ पे एक्सपीरियंस कैंडिडेट भी इसको अप्लाई कर सकते हैं, बट एक्सपीरियंस मैंडेटरी नहीं है। नेक्स्ट जो पोस्ट आ रहा है वो है इंस्ट्रूमेंटेशन, इसके लिए 11 पोस्ट रखा गया है। इसी तरह यहाँ पे आईटीआई सर्टिफिकेट मिनिमम 55% एग्रीगेट और यहाँ पे आपके पास, अ, इंस्ट्रूमेंट मशीन ट्रेड में होना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे कंप्यूटर वालों के लिए भी रिक्रूटमेंट है।
इलेवन पोस्ट रखा गया है और जिसमें टेंथ के बाद अगर आप कंप्यूटर साइंस में ITI कर रखे हो, कंप्यूटर मतलब कोपा ट्रेड जो होता है उसमें अगर आप कर रखे हो तो भी आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हो। मिनिमम 55% एग्रीगेट चाहिए गाइज। नेक्स्ट यहाँ पे Fitter स्टूडेंट के लिए भी रिक्रूटमेंट है, बट पांच पोस्ट ही है गाइज। यहाँ पे total number of post five number post रखा गया है, जिसके लिए ITI in Fitter ट्रेड होना चाहिए, उसके साथ फिफ्टी फिफ्टी फाइव परसेंट एग्रीगेट है तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हो। इसी तरह एक्सपीरियंस कैंडिडेट भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे ड्राफ्ट्समैन सिविल के लिए रिक्रूटमेंट है, इसमें चार पोस्ट है। ITI in ड्राफ्ट्समैन सिविल में है, अप्लाई कर सकते हो, उसके साथ एक्सपीरियंस कैंडिडेट भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। वेल्डिंग के लिए चार पोस्ट रखा गया है, इसके लिए ITI in welder trade है तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हो। मिनिमम 55% एग्रीगेट चाहिए। मशीनिस्ट के लिए भी रिक्रूटमेंट है गाइज। इसी तरह मशीनिस्ट के लिए तीन पोस्ट रखा गया है। इसी तरह यहाँ पे ड्राफ्ट्समैन मशीन के लिए एक पोस्ट रखा गया है। यहाँ पे टूल एंड डाई मेकिंग के लिए भी एक पोस्ट रखा गया है। इसी तरह डीजल मशीन के लिए भी एक पोस्ट रखा गया है। Turner के लिए भी यहाँ पे एक पोस्ट रखा गया है। सीट मेटल के लिए भी एक पोस्ट रखा गया है। ग्लास ब्लोअर के लिए भी एक पोस्ट रखा गया है। रेफ्रिजरेशन आरएससी स्टूडेंट के लिए भी एक पोस्ट रखा गया है। तो इसी तरह आपको 72 पोस्ट आपको रिक्रूटमेंट देखने मिल रहा है गाइज। मैक्सिमम एज लिमिट जो है 28 ईयर तक आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हो। 28 के बाद अगर रिलैक्सेशन लेना चाहते हो तो आज पर गवर्नमेंट रूल आपको एज रिलैक्सेशन भी देखने मिल जाएगा। देखिए इसका सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो पहले आपकी स्क्रीनिंग किया जाएगा मार्क बेसिस में, या कोई भी एक स्क्रीनिंग कमेटी बैठेगा, स्क्रीनिंग कमेटी डिसाइड करेगा कितने लोगों को ट्रेड टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। स्क्रीनिंग हो रहे हो तो नेक्स्ट यहाँ पे आप लोग को ट्रेड टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। ट्रेड टेस्ट में अगर आप क्वालिफाई कर रहे हो तो उसके बाद कॉम्पिटेटिव रिटन एग्जामिनेशन कंडक्ट किया जाएगा। रिटन टेस्ट मतलब हो सकता है ये सीबीटी भी हो सकता है या ओएमआर बेस भी हो सकता है। तो इस तीन प्रोसेस में आपको सिलेक्शन लिया जाएगा और जो रिटन टेस्ट होने वाला है वो यहाँ पे ओएमआर और कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट लिखा गया है। और यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है डेढ़ सौ क्वेश्चन आने वाला है और टोटल जो टाइम होगा वो टू आवर थर्टी मिनट आपको देखने मिलेगा। देखिए यहाँ पे जो सिलेबस होने वाला है यहाँ पे तीन स्टेज में सिलेक्शन है। तीन स्टेज जैसे कि पेपर वन लिया जाएगा, पेपर टू और पेपर थ्री। रिटन टेस्ट की बात कर रहा हूं। पेपर वन में यहाँ पे एबिलिटी टेस्ट लिया जाएगा जो 50 मार्क की 50 क्वेश्चन होने वाला है, 100 मार्क की होने वाला है। यहाँ पे नो नेगेटिव मार्किंग है। नेक्स्ट पेपर टू में आप लोग की जनरल अवेयरनेस इंग्लिश की क्वेश्चन होने वाला है।
यहाँ पे आप लोग की 50 क्वेश्चन मिलने वाला है 150 मार्क की। तो यहाँ पे वन नेगेटिव मार्किंग रखा गया है रॉन्ग आंसर के लिए। नेक्स्ट यहाँ पे कनेक्टेड सब्जेक्ट, आपकी जो सब्जेक्ट है जैसे कि Fitter से हो तो Fitter स्टूडेंट के लिए 50 क्वेश्चन आने वाला है 150 मार्क की। टोटल यहाँ पे भी नो नेगेटिव मार्किंग है। तो इसी तरह आप लोग इसको अप्लाई करके यहाँ पे एग्जाम देके जॉब ले सकते हो गाइज। बट इसका जो एप्लीकेशन पोर्टल है वो ऑनलाइन नहीं है, आपको ऑफलाइन पे करना होगा, ऑफलाइन अप्लाई करना होगा। देख सकते हो दोस्तों एप्लीकेशन फॉर द पोस्ट ये सब लिखना पड़ेगा उसके अंदर। और इसका जो लास्ट डेट है वो 3 जुलाई तक आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हो। और इस फॉर्म की डायरेक्ट लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूं, डिस्क्रिप्शन से चेकआउट करना। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय, जय हिंद।